नमस्ते, welcome to Sangita fashion. आज मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ वो इस साड़ी की blouse design है। और ये जो साड़ी है ये तो बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन इसकी ब्लाउज़ भी बहुत ही खूबसूरत है। उसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी की डिज़ाइन आई हुई है, पूरे ब्लाउज़ पे है। और और ये जो साड़ी है ये पूरी साड़ी बहुत ही खूबसूरत है। ये ये पूरी साड़ी जाली में आई हुई है। अगर आपको ये साड़ी देखनी है तो मेरे अनबॉक्सिंग चैनल पे उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। अब हम ये जो ब्लाउज़ पीस है इस ब्लाउज़ पीस का मेजरमेंट ले लेते हैं। ये जो ब्लाउज़ पीस है बहुत ही खूबसूरत है, मैं पूरा आपको दिखा देती हूँ। कुछ इस तरह से ये ब्लाउज़ पीस आया हुआ है बैक नेक, और इसके लिए ये ये बाजू के अब हम ब्लाउज़ का मेजरमेंट ले लेते हैं। ये थर्टी थ्री इंच के मेजरमेंट के साथ ब्लाउज़ पीस आया है। इसकी हाइट चौदह इंच है। ये सिलाई मार्जिन के साथ रखा हुआ है। आर्म होल सिक्स है और शोल्डर पे भी सिक्स इंच है। ये अब मैंने ये पूरा ब्लाउज सिलाई मार्जिन के साथ रखा हुआ है। आप भी सिलाई मार्जिन के साथ ही रखिएगा। मैंने नीचे अस्तर का कपड़ा और उसके ऊपर ये उल्टा ब्लाउज़ का फैब्रिक रखा हुआ है। अब हम जो ये डिज़ाइन है इसको वो ड्रा करके इसके गले का आकार निकालेंगे। यहाँ पे मैंने तीन इंच का लिया है और यहाँ से भी तीन इंच का लिया हुआ है। और इसको जो एम्ब्रॉयडरी का रेडीमेड गला आया हुआ है उसके ऊपर कुछ इस तरह से ड्रा करेंगे कि गले का आकार भी ये आ जाए और हमारा आकार जो एम्ब्रॉयडरी में है उसमें अच्छे से बैठ जाए, अनइवन ना हो जाए। कुछ इस तरह से मैंने ड्रॉ किया है। अब इसके ऊपर हम सिलाई टिप लगाएंगे। ये सिलाई टिप हम दो पॉइंट की सिलाई टिप रखना ताकि गले का आकार घूम घूमते वक्त वो सिलाई टिप दो की होने की वजह से वो आकार बहुत अच्छी तरह घूमता है। अगर बड़ी हो तो जल्दी घूमता है तो आकार इतना अच्छे से नहीं बैठता है। अब नीचे के साइड भी हम इसका टिप लगा लेंगे। दोनों तरफ से टिप लगाने के बाद हम इसको पलटी कर देंगे। पलटी करने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत उभर कर आएगा। अब देखिए इस तरह से हम इसको कट कर लेंगे। ये कट करने के बाद ये छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे। ये छोटे-छोटे कट्स की वजह से गले का आकार गोलाई में आ जाएगा। अब देखिए हम इसको वो सफाई के साथ गले का आकार इस तरह से प्रेस टिप लगाकर निकाल लेंगे। प्रेस टिप लगाने के बाद ये बाहर की साइड भी हम टिप लगाएंगे ताकि गले के जो फैब्रिक है पूरा वो इधर उधर ना हो जाए। अब नीचे के साइड से भी प्रेस टिप लगाकर और ये पट्टी को पैक कर लेंगे। अब ये बाहर की साइड भी हम हम प्रेस टिप लगाएँगे। अब इसको हम टक्स लगाएँगे। टक्स को आप ऊपर की साइड और नीचे की साइड में दो बार टिप ज़रूर लगाना। हाँ, अब हम इसकी जो ब्लाउज़ की डिज़ाइन है वो डिज़ाइन बना लेते हैं। ये डिज़ाइन को मैंने थर्मोकॉल के बॉल लिए हुए हैं। आप अगर चाहे ये तो रुई के इस्तेमाल से भी ये बना सकते हैं, लेकिन रुई के बॉल ऑल अनइवन हो जाते हैं, छोटा बड़ा ऐसा हो जाता है। इस वजह से आप इसे बाज़ार में थर्मोकॉल के बॉल बहुत आसानी से मिल जाते हैं। आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा और आपके लिए परेशानी भी नहीं होगी। आप कुछ इस तरह से ऐसे डिज़ाइन बनाएगा और डिज़ाइन बनाने के बाद जो हमने गला बना कर रखा हुआ था उस गले को, गले के ऊपर ये कुछ इस तरह से बिठाना है। जब हम ये बॉल्स बिठाते हैं तो मेरे हाथ हाथ से वो देखे पीछे की साइड में मैंने ये जो दाब पट्टी है उसको इस तरह से उठाना है कि कि वो जो बॉल्स है उसके ऊपर से जब भी मशीन जाती है तो रुक जाती है। जब हम दाब पट्टी से मशीन उठा लेंगे तो ये मशीन उठाने की वजह से मशीन आसानी से आगे जा जाती जाती है, नहीं तो हम ये बॉल्स ब्लाउज़ के ऊपर नहीं बिठा पाते हैं। और उन बॉल्स को भी जब हम मशीन के ऊपर जो हमारी दोनों उंगलियां हैं, आप ठीक से देख लेना, दोनों उंगलियों के बीच में बॉल्स को रखना है और फिर उसके ऊपर से ये दाब दाब को उठाकर ही मशीन को आगे बढ़ाना है, तभी ये बॉल्स बहुत ही अच्छी तरह से गले में बैठ जाते हैं, नहीं तो वो बाहर आ जाते हैं या फिर इधर उधर चले जाते हैं। हमें जिस जगह चाहिए उस जगह नहीं बैठ पाते हैं। इसलिए आप पूरे ध्यान के साथ ही ये ये, ये बॉल्स बिठा देना। और ये डिज़ाइन बहुत खूबसूरत दिख जाती है किसी भी ब्लाउज़ के ऊपर या कहीं भी हो जहाँ पे आपको ऐसे लगे कि शायद ये यहाँ पे बिठाना है, लेकिन वो वो ठीक से बैठते नहीं, इधर उधर जाते हैं। तो ये डिज़ाइन के लिए हर कोई ज़्यादा तैयार नहीं होता है। अब हम एक डोरी की सहायता से ये इसके जो डिज़ाइन और एम्ब्रॉयडरी और जो हमने डिज़ाइन बनाई है उसके बीच में जो अंतर रह गया था उसको हम इस डोरी की मदद से भर रहे हैं। ये मैंने रेडीमेड डोरी ली हुई है और इसको कुछ इस तरह से ये झिकझैक क्रॉस के साथ ये डिज़ाइन बना रही हूँ।
देखिए पूरी इस तरह से मैंने ये डिज़ाइन बना ली है। अगर आपको ऐसे ही मेरे blouse design, sleeve designs पसंद आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये मेरे डिज़ाइंस आपको कैसे लगते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताना का ये मेरे डिज़ाइंस कैसे हैं। अगर डिज़ाइंस पसंद आए तो दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। थैंक्स.